नमस्कार दोस्तों, Share Market Ke Guruji में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर हमने चार्ट ओपन किया है Veeram Securities का। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, एक हफ्ते के अंदर 11% का यह stock ने रिटर्न दिया है। दोस्तों आपको यह stock में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं? अगर आपने पहले से यह stock में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो दोस्तों आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है या नहीं किया हुआ है ज़रूर देखिएगा। आपको स्टॉप लॉस और Target सब कुछ मैं अच्छे से बताने वाला हूं, तो ध्यान से देखिएगा और समझिएगा आपका एंट्री पॉइंट और आपका Target. तो दोस्तों इस तरह की हम Analysis करेंगे और जानेंगे आगे की सारी जानकारी। फंडामेंटल्स की बात करेंगे तो कंपनी का मार्केट कैप 114 करोड़ का है, बहुत छोटा मार्केट कैप है। पी रेशो 39 है, पीबी रेशो 7 है, इंडस्ट्री पी यहाँ पर 42 है, आर ओ ई 22 है, ई पी एस 3 है और कंपनी की बुक वैल्यू 16 के आसपास है। कंपनी के फंडामेंटल में यहाँ पर आप देख सकते हो मार्केट कैप 114 करोड़ का है। कंपनी के रेवेन्यू की बात करेंगे तो 2020 के बाद 2021 के अंदर कंपनी का रेवेन्यू 21 करोड़ का नज़र आ रहा है। यहाँ पर कंपनी के मुनाफे में बढ़ोतरी नज़र आ रही है। 2021 के अंदर कंपनी ने 3 करोड़ का मुनाफा किया है और 2021 के अंदर यहाँ पर कंपनी का नेट ग्रोथ बढ़कर यहाँ पर आप देख सकते हो 14 करोड़ के आसपास बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। लगातार पिछले 5 सालों से कंपनी का नेट ग्रोथ बढ़ा है। 2018 और 2019 के अंदर नेट ग्रोथ सिर्फ 10-10 करोड़ का ही रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो प्रमोटर होल्डिंग 53% है और रिटेलरों ने 46% होल्डिंग की हुई है। एक नज़रिए से प्रमोटर होल्डिंग अच्छी है, बट यहाँ पर रिटेलरों ने भी 46% होल्डिंग की हुई है। कंपनी की बैलेंस शीट की बात करेंगे तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो कंपनी के जो एसेट्स है वो कम हुए हैं। 2021 के अंदर 15 करोड़ के कंपनी के एसेट्स है, यह दोस्तों कम हुए हैं, यह गलत है। कंपनी के एसेट्स बढ़ने चाहिए। कंपनी की जो लोन है वो कम हुई है दोस्तों। एक नज़रिए से देखा जाए तो कंपनी की लोन सिर्फ 72 लाख की बची हुई है। 2020 के अंदर 9 करोड़ की कंपनी की लोन थी, तो कंपनी ने अपनी लोन चुकते की है। और दोस्तों कंपनी की टोटल इक्विटी 14 करोड़ के आसपास है और कंपनी की liabilities and share holder equity यहाँ पर 15 करोड़ के आसपास नज़र आ रही है। अगर दोस्तों यह stock में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो स्विंग ट्रेडिंग के अंदर तो आपको 100 रुपये के आसपास से यह stock में इन्वेस्टमेंट करना है। आपका दोस्तों यह stock के अंदर Target रहेगा 120 या 115 रुपये का। वहाँ से आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है, लालच किए बिना 10 से 15 रुपये का प्रॉफिट बुक करना है दोस्तों। और दोस्तों आपको यहाँ पर अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको ऐसे इंपॉर्टेंट stock की जानकारी चाहिए तो हमारी चैनल Share Market Ke Guruji को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दे। पर दोस्तों आपको यह stock में इन्वेस्टमेंट करना थोड़ा सा रिस्की भी रह सकता है, क्योंकि दोस्तों यह stock में मार्केट के बहुत कम है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यह stock बहुत ज़्यादा तेज़ी से ऊपर की ओर जाता है और नीचे की ओर भी आता है, इसलिए संभल के अपने एक्सपर्ट की राय लेके इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। अगर आपने पहले से इन्वेस्टमेंट किया है तो यह stock कल के मार्केट के अंदर 120 का लेवल जैसे क्रॉस करता है तो आपको दोस्तों यह stock के अंदर 125 से 130 का भी लेवल देखने को मिलेगा। तो वहाँ से लालच किए बिना आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है। और स्विंग ट्रेडिंग के अंदर मैंने जैसे बताया 90 से 100 के बीच में लेके आपको 115 के आसपास बेचना है। दोस्तों संभल के अपने एक्सपर्ट की राय लेके इन्वेस्टमेंट कीजिएगा और प्रॉफिट बुकिंग कीजिएगा। अगर आपको खुद Analysis करना सही लगे तो आप कर सकते हो। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और Share Market के ऐसे इंपॉर्टेंट शेयर की जानकारी के लिए हमारी चैनल Share Market Ke Guruji को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दे, ताकि इंपॉर्टेंट वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपका अच्छा खासा मुनाफा होता रहे। जय हिंद।